नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे YES BANK की। YES BANK पे काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आई हुई थी। देखिए, ये हफ्ता YES BANK के लिए सच में बहुत बड़ा होने जा रहा है, क्योंकि लार्ज कैप कैटेगरी में ये शामिल होने वाला उन चुनिंदा स्टॉक्स में से होगा जो मार्केट कैप अपना बढ़ाए हुए हैं पिछले छः महीने में बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो YES BANK उस कैटेगरी में जा रहा है। और भी कुछ स्टॉक्स हैं, ग्लैंड फार्मा जो मुझे बहुत पसंद है। तो YES BANK की बात करेंगे यहाँ पर, और क्या टेक्निकल पैटर्न्स पे आपको खरीदारी करने का मौका मिल रहा है, स्टॉक को होल्ड करना चाहिए या नहीं, ये भी डिस्कस करेंगे। और जो अभी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने इनका टारगेट सत्रह रुपये दिया, दिया है, उस पर भी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। पिछली वीडियो में थोड़ी सी कन्फ्यूजन रह गई थी, ठीक। तो आगे बढ़ें, थोड़ा सा वीडियो लाइक कर दीजिए, फिर थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, ठीक। अभी हम टेक्निकल टर्म्स पे बात करेंगे। सबसे पहले हम ग्रोथ टर्म्स में बात करें, इस स्टॉक ने कितनी बढ़िया हमको ग्रोथ दिखाई है पिछले सात आठ महीने में, उसी पे हम डिस्कशन करेंगे। अगर आप सात आठ महीने में YES BANK के स्टॉक को देखोगे तो लगभग लगभग हमको पचास परसेंट का रिटर्न दिया है। बारह रुपये के लो से, ये बारह रुपये के आसपास का लो है, ग्यारह रुपये कुछ पैसे का, तो मैं बारह रुपये मान रहा हूँ, और अभी चल रहा है अठारह रुपये पे। यहाँ से यहाँ तक की जो आप ग्रोथ समझेंगे नॉर्मल कैलकुलेशन बेसिस पे, वो पचास परसेंट की है, यानी कि स्टॉक की परफॉर्मेंस जो है वो पचास परसेंट की आई हुई है, ठीक। अभी मैंने ये कैलकुलेशन क्यों की पचास परसेंट की, क्योंकि इसको बहुत ज़रूरी है करना जब आप कंपेयर करोगे इसी स्टॉक को मार्केट से, क्योंकि मैंने पिछली कुछ वीडियो में आपको ये चीज़ कही थी कि YES BANK का स्टॉक ऐसी क्या गड़बड़ी आ गई इसमें कि ये स्टॉक ऊपर के लेवल से लगभग लगभग पंद्रह सत्रह परसेंट गिर गया, ऐसी क्या कमी आ गई इस स्टॉक में, उसी पे डिस्कशन करेंगे। सबसे ज़रूरी है ये जानना कि मार्केट कितना बढ़ी है। अगर आप मार्केट को देखोगे तो जो यहाँ पर पैनिक लो बना था कोरोना का, वहाँ से लगभग लगभग पचासी परसेंट के आसपास का मोमेंटम मार्केट दी है। तो चलिए हम अच्छे से कैलकुलेशन करते हैं। अगर आप YES BANK को देखोगे तो वो बारह रुपये से अठारह रुपये ट्रेड कर रहा है। अगर आप निफ्टी को देखोगे वो सात हज़ार पाँच सौ से चौदह हज़ार ट्रेड कर रही है, ठीक, चौदह हज़ार रुपये पे। यहाँ से यहाँ तक की ग्रोथ अगर बारह रुपये से थोड़ा पीछे भी चले जाते हैं, यानी कि ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे पचास पैसे जो भी, तो भी आपकी जो ग्रोथ है वो पचपन परसेंट के आसपास की ही है। लेकिन अगर मार्केट की बात करेंगे आप तो मार्केट जो है वो कितने परसेंट के आसपास बढ़ी है, पचासी परसेंट के आसपास, ठीक। बहुत ध्यान से सुनिएगा बात को। अभी जब बारह रुपये पे YES BANK अवेलेबल था, तब से लेकर अठारह रुपये YES BANK आ जाने में जो हमको डेवलपमेंट्स दिखे हैं वो बहुत ही पॉजिटिव साइड दिखे हैं। ढेर सारी रेटिंग एजेंसीज की तरफ से पॉजिटिव न्यूज आई हुई है। एलआईसी ने दबाकर माल खरीदा हुआ है, ढेर सारे बैंकों के पास इनका स्टॉक वैसे भी है। अगर आपने शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा होगा तो आपको YES BANK के ऊपर बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि YES BANK में हमको बने रहना चाहिए।
कम से कम लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बैंकों के पास, बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास इनके करोड़ों में शेयर्स हैं, लाखों में शेयर्स हैं। आप गिनने बैठोगे तो बहुत काफ़ी समय लग जाएगा आपको गिनने में, ठीक। लेकिन अब बात आती है रियलिटी पे फोकस करने की। रियलिटी ये है कि YES BANK का स्टॉक 50-55% ग्रो किया और पूरी की पूरी मार्केट, जिसमें कुछ ऐसे कबाड़ स्टॉक्स भी हैं, मैं कह रहा हूं आपसे कि मैंने आपसे खुद बताया था कि निफ्टी के 50 स्टॉक्स में से मैं 10-15 स्टॉक्स को ऐसे ही बाहर कर दूंगा और उन 10 इस 15 स्टॉक्स को मिला जुला कर निफ्टी 85% की ग्रोथ दिखाई है। अगर वो 10-15 स्टॉक्स मार्केट से बाहर कर दिए जाएं, मतलब निफ्टी 50 के इंडेक्स से बाहर कर दिया जाए, तो मार्केट ने 100 प्लस परसेंटेज टर्म्स में रिटर्न दिया है पिछले लोज से जो बने हुए थे कोरोना लो, ठीक। वही वैसे भी YES BANK का वो कोरोना लो नहीं था, याद रखिएगा। YES BANK का वो जो था वो एफपीओ लो था। एफपीओ लो मतलब सेम शेयर्स किसी और को बेच दिए जाएं एकदम आधे दाम पर, तो एक पैनिक क्रिएट होता है स्टॉक में, वही क्रिएट हुआ था। YES BANK का स्टॉक आधा हो गया था देखते देखते। अभी रियलिटी पे हम फोकस जो करवा रहे हैं आपको बहुत ध्यान से समझिएगा। मैं जो कैलकुलेशन आपको दे रहा हूँ शायद आपको शायद कोई नहीं दिया होगा, और इसी से आप सच्चाई समझ जाओगे कि कुछ ना कुछ तो है जो हमको नहीं पता है YES BANK में, इसीलिए ये परफॉर्म नहीं कर रहा है। अब ध्यान दीजिएगा, आप कोई और बैंकिंग स्टॉक जाकर ढूंढ लीजिए, अपने लो से वो कितना चला है आप ढूंढिएगा। प्राइवेट सेक्टर बैंक हो वो अगर इतना चला है, ध्यान दीजिएगा, अभी हम बैंकों की जब बात कर रहे हैं, कर ही रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा आपको बैंक्स भी जाकर दे-, देखने हैं कि बैंक्स ने हमको कितनी ग्रोथ दी हुई है। अभी जो ये 85% की ग्रोथ आई है, इसमें कुछ सेक्टर हैं बहुत तगड़े से चले हैं, डेढ़ डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न दिए हैं, पौने दो दो सौ परसेंट का भी रिटर्न दिए हैं। उसको पीछे खींच कर लाइए। जब आप बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पे जाओगे तो वहाँ का जो औसतन रिटर्न है वो 60% के आसपास का है, 60 प्लस, यानी कि YES BANK वहाँ से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक। लेकिन अगर आप सिर्फ प्राइवेट बैंकों को कंपेयर करो तो YES BANK काफ़ी ज़्यादा पिछड़ जाता है। वहाँ पर बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं जहाँ पर YES BANK पिछड़ रहा है और प्राइवेट बैंक्स का जो एवरेज आ रहा है वो 70 प्लस पे जा रहा है, ठीक। अब ये समझिए कि जब सब कुछ आपको अच्छा मिल रहा है एक बैंक में, और अच्छा इन द सेंस मैं किस बेस पे कह रहा हूँ, आपको जो बैंक मिला हुआ है इसके पीछे बैकअप बहुत बड़ा है। दूसरी चीज़, जो यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ आ रही हैं, जो मैं बैकग्राउंड न्यूज़ की बात कर रहा हूँ, चाहे वो रेटिंग एजेंसीज हो, ऐसा कुछ नहीं है कि कंपनी अच्छा परफॉर्म करने लगेगी। का देना है कि क्यों YES BANK प्राइवेट सेक्टर बैंकों से परफॉर्म करने में पिछड़ रहा है, उसके, उसका हम यहाँ पर एनालिस-, एनालिसिस आपको देंगे, चार्ट पर भी इसका टेक्निकल आपको बताएंगे क्या अभी पैटर्न बन रहे हैं। समझिएगा बात को। अभी YES BANK में ये जो भयंकर अप मूव आया, कोई भी प्राइवेट सेक्टर बैंक ऐसा अप मूव नहीं दिखा सकता, circuit to circuit, circuit to circuit चले, और यहाँ पर काफ़ी लोगों को ट्रैप करा जाता है, चाहे वो मीडिया चैनल्स करें या कोई और करे। आप समझदार हो कौन करता है कौन नहीं करता है, वहाँ पर कौन क्या सजेशन दिया है आपको ज़रूर चेक करनी चाहिए। अभी मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, आप जाकर चेक कीजिए कि कोई ऐसा बैंकिंग स्टॉक है मार्केट ऑल टाइम हाइस पे हो और ऐसे गिर गया हो। मैं ये बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूँ कि स्टॉक्स गिरे हैं बैंकिंग के, कुछ स्टॉक्स गिरे हैं और कुछ बढ़िया रिकवर भी कर गए हैं, गिरावट आई ऊपर चले गए, ठीक। लेकिन ये स्टॉक अभी बिल्कुल रिकवर नहीं कर पाया। अगर आप देखेंगे 21 दिसंबर को जो पैनिक क्रिएट हुआ था स्टॉक्स में, इवन पूरे मार्केट में क्रैश आया था 3-4% का, और उस क्रैश के बाद भी इसमें एक बढ़िया लोअर सर्किट लगा था और फिर धीरे धीरे एक ट्रेंड पे चल रहा है अपर साइड। लेकिन ये जो अठारह रुपये के रेजिस्टेंस पे वहीं पर क्लोजिंग दिया है, इवन साढ़े अठारह रुपये भी गया था, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई इस स्टॉक में। अब टेक्निकल टर्म्स में अगर आप देखोगे, और मैं इस चार्ट को थोड़ा सा छोटा करूंगा, आपको टेक्निकली दिखाऊंगा कि ये स्टॉक कैसे पैटर्न पे चल रहा है। ये पैटर्न आपको ध्यान से देखना है, आप इसको खुद से भी ड्रॉ कीजिएगा, और इसी ट्रेंड लाइन पे ये सपोर्ट ले रहा है, ठीक। ये ट्रेंड लाइन थोड़ी सी सीधी कर लीजिएगा तो ऐसे जाएगी और वहीं पर ये सपोर्ट ले रहा है। खैर आगे बढ़ते हैं। ट्रेंड लाइन के हिसाब से ये बहुत एक तगड़े सपोर्ट पे अवेलेबल है। अभी भी ये स्टॉक आपको यहाँ पर टेक्निकल चार्ट्स के हिसाब से बाई करना चाहिए। लेकिन टेक्निकल चार्ट्स कब तक काम करेंगे? जब तक मार्केट में फॉल नहीं आता, क्योंकि मार्केट में फॉल आया तो ये सर्किट टू सर्किट चलने वाला भी स्टॉक है, तो आराम से गिरावट करेगा, पूरी की पूरी ट्रेंड लाइन को तहस नहस करके आगे बढ़ जाएगा, मतलब नीचे फिसल जाएगा, ठीक। इतनी देर मैंने जो आपको एक कहानी बताई पीछे, कहानी मतलब कैलकुलेशन जो आपके साथ किया, उस कैलकुलेशन पे आपको काम करने की ज़रूरत है। और चेक कीजिएगा कि मार्केट ऑल टाइम हाई है, ढेर सारे बैंकिंग स्टॉक्स प्राइवेट सेक्टर के अगर आप चेक करेंगे वो भी अपने हाइज के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, भले वो ऑल टाइम हाइज पे नहीं है। YES BANK भी जा ही नहीं सकता ऑल टाइम हाइज के आसपास, उसके कई अलग से कारण हैं। उसको ऐसा मत समझ लीजिएगा कि नहीं नहीं वो और कुछ गलत हो गया है, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता। YES BANK के लिए जो ऑल टाइम हाई माना जाएगा हमारे हिसाब से वो रहेगा लगभग 24-25 रुपए के आसपास, जो कि यहाँ पर आता है। उसको आप ऑल टाइम हाई मानिएगा, जो कि यहाँ से भी लगभग लगभग काफ़ी दूर नहीं तो 30-35% के आसपास दूर है, ठीक। 30-35% की ग्रोथ YES BANK को दिखानी होगी, जो जब इस हाइज पे पहुंचेगा जहां पर एफपीओ लॉन्च हुआ था और वहां से YES BANK का स्टॉक गिर गिर के बारह रुपये पे आ गया था, ठीक। ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को। अभी इतनी कैलकुलेशन मैंने की है आपको बहुत बड़ा क्रक्स समझाने के लिए इस बाजार की। जो मेन बात है वो यहीं पर आकर ख़त्म हो जाती है कि जब एक स्टॉक में ऐसी भयंकर डिमांड क्रिएट हो, उसके बाद ऐसी दो सप्लाईज क्रिएट हो जाएं या तीन सप्लाईज क्रिएट हो जाएं, उसके बाद जो भी हो उसको आपको समझना चाहिए। और यहाँ पर एक टेक्निकल इंडिकेटर है जो बहुत बढ़िया काम करता है, उसको मैंने एक्सप्लेन किया था, उसको वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। तो आपको वहाँ पर बच के रहना है क्योंकि यहाँ पर प्योरली ऑपरेटर गेम होता है। अभी YES BANK जैसे एक ट्रेंड लाइन में चलता है ना, आ गया है ना, अपने लाइन पर आ गया है। अब ये लाइन ब्रेक करेगा तो एक डाउनफॉल आएगा। बाकी अब पॉजिटिव साइड में हम चलते हैं। पॉजिटिविटी अभी क्या क्या है, ए एम एफ आई की न्यूज़। अभी ए एम एफ आई की न्यूज़ क्या YES BANK डाइजेस्ट कर चुका है? ए एम एफ आई क्या है आप बताइएगा नीचे, हम इसको कई बार आपको बता चुके हैं। अभी एक चीज़ समझिएगा, जब ये न्यूज़ आई थी तो YES BANK आठ दस परसेंट के आसपास भागा था। अब क्या ये जब सच में होगा, बाजार में यही होता है, जब कोई चीज़ सच में होती है अगर उसका इफेक्ट पहले ही हो चुका है तो सच्चाई में जब वो चीज़ होती है स्टॉक में गिरावट आती है। जैसे कि कोई पॉजिटिव न्यूज आई, पॉजिटिव न्यूज आने वाली है तो YES BANK में अगर या कोई भी स्टॉक हो अगर उसमें भयंकर अपमूव आ गया तो पॉजिटिव न्यूज आने के बाद लोग प्रॉफिट बुक करके निकलते हैं, क्योंकि उनकी जो एक्सपेक्टेशन थी वो पूरी हुई। अब उनको नहीं लगता कब कुछ और खास आएगा, कोई और, और बड़ा इवेंट आएगा। ये पहला केस सिनारी होता है। दूसरी चीज़, अगर आप देखोगे तो YES BANK ऊपर के लेवल से पंद्रह परसेंट अगर आपको नीचे मिल रहा है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपको दस पंद्रह परसेंट कोई भी स्टॉक नीचे मिल रहा है उस मार्केट में जहां पर मार्केट ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रही है, ध्यान दीजिएगा मैं क्या कह रहा हूं, मार्केट ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रही है, तो फिर आपको इस, वो स्टॉक बाई करना चाहिए अगर आपको लगता है कि वो एक गुड क्वालिटी स्टॉक है। ध्यान इसी बात पे आपको जाना चाहिए कि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, आप उसको बाई कर लीजिए, ठीक। बस फ़र्क इसी बात से पड़ेगा आप उसको बाई कितने दिन के लिए कर रहे हो। अगर मैं आपसे एक चीज़ यहाँ पर बहुत सख्त चेतावनी के साथ कहना चाहूँगा, अगर आप सच में इस बाज़ार में पैसा कमाना चाहते हो तो अपने इंट्राडे को, अपने स्विंग ट्रेड को और अपनी इन्वेस्टिंग को अलग कीजिए, बिल्कुल अलग कीजिए। अगर आप सोच रहे हो कि आप यहाँ पर YES BANK में इन्वेस्टिंग करके बहुत अच्छा डिसीजन ले रहे हो, बहुत गलत कर रहे हो आप, बहुत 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 गलत कर रहे हो, क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट का लेवल हो ही नहीं सकता। आप बताइए, अगर बाज़ार यहाँ से पाँच सौ पॉइंट गिर जाती है, ध्यान से समझिएगा बात को, तो क्या YES BANK अठारह रुपये पे ही रहेगा क्या? ध्यान इसी बात पे आपको देना है। और बाजार में पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ पॉइंट, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार पॉइंट तक भी गिरने की संभावना बन सकती है, आपको पता ही है। और अगर ऐसी संभावना है हमारे सामने तो क्या हम यहाँ पर इन्वेस्टिंग के लिए मतलब फैसला लेंगे? बिल्कुल नहीं लेंगे, क्योंकि ये स्टॉक भले ऊपर से पंद्रह परसेंट गिरा हो लेकिन नीचे से पचास पचपन परसेंट बढ़ा है। अब आप कहेंगे पचास परसेंट पचपन परसेंट मार्केट के कंपैरिजन में फिर भी कम है, तो ये आपकी पर्सनल चॉइस होगी। आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करो तो तीन से पाँच साल, तीन से पाँच साल अब सब आपको होल्ड करने की सलाह देंगे। ध्यान इसी बात पे आपको रखना है। होल्ड जो आपको सलाह देता है वही आपको बोल्ड करता है, क्योंकि इसी होल्ड के चक्कर में जो जिसको तीन महीने भी रखना है वो भी बेचारा होल्ड कर जाता है और यही तकलीफ देती है। तीन महीने वालों बहुत ध्यान से समझना, स्विंग ट्रेडिंग रिस्क के साथ चलती है। इन्वेस्टिंग में मैं कहता हूँ सबसे कम रिस्क इन्वेस्टिंग में होता है, लेकिन वो भी अगर आप यहाँ पर करोगे तो आपको जो समय देना पड़ेगा वो औरों से एक डेढ़ साल ज़्यादा देना पड़ेगा सेम रिटर्न कमाने के लिए। तो क्या आप यहाँ पर खरीदने जा रहे हो? अब ए एम एफ आई की न्यूज़ पॉजिटिव तो है, लेकिन उसको YES BANK पचा चुका है। अब आपको एक गिरावट मिल सकती है अगर लोग प्रॉफिट बुकिंग करने पे आ गए। अब आप कहेंगे प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर हो चुकी है, नहीं, यहाँ पर ऑपरेटर का गेम चला है, ऑपरेटर आपको फंसाया है, ऊपर के लेवल पे अपना माल बेचा है और वो चुपचाप निकल गया है। YES BANK में इतनी ट्रेडिंग आप अवॉइड ही कर सकते हैं, उतना उतना मतलब कुछ है ही नहीं, इसको आप बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि वहाँ पर एक आपको गेम खेला गया आपके साथ, आप वहाँ पर गए, आपको फंसाया गया, आपको माल थमाया गया और ऑपरेटर बाहर हो गया। आपको यहाँ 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 इस रेट पे माल थमाया गया है और जितने भी लोग वीडियो देख रहे होंगे बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर, अ, स्टॉक को खरीदा होगा। क्यों? क्योंकि आपको लग रहा था अब YES BANK रुकने वाला है नहीं, और ये प्योर ऑपरेटर का गेम होता है। अब देखिए उन्नीस रुपये पे कितना बड़ा रेजिस्टेंस बन गया है YES BANK के लिए, अठारह रुपये के बाद उन्नीस रुपये। आप सोच कर देखिए तो क्या पार कर जाएगा क्या? जो ये पॉजिटिव न्यूज़ चल रही है और आएगी तो बिल्कुल आने दीजिए। आपको मैंने बोला टेक्निकल चार्ट्स के हिसाब से आप ले सकते हो, ऊपर से दस पंद्रह परसेंट मार्केट में एक अच्छा स्टॉक गिरे तो भी लेना चाहिए, लेकिन केवल एक स्विंग ट्रेडर को, इन्वेस्टर को यहाँ पर बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। इन्वेस्टर के पास अगर स्टॉक है और वो सच में एक इन्वेस्टर है, आप ये मत सोचिएगा कि मैं आपको पंद्रह दिन बीस दिन के लिए होल्ड करने के लिए बोल रहा हूँ। अगर आपके पास यहाँ आसपास की खरीदारी है तो आप होल्ड कीजिए, आपका रेट आए आप एग्जिट कीजिएगा, या फिर जो भी आपको प्रॉफिट मिले। और अगर किसी के पास गलती से नीचे का प्रॉफिट यहाँ पर बचा हुआ है तो वो मेरी पुरानी वीडियो देख लेगा, उसको मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। थोड़ा सा रिसर्च कीजिए मार्केट कैप वगैरह के ऊपर, फिर आप सच्चाई से मतलब वास्ता करने लगोगे। कम से कम होल्ड इज़ बोल्ड पे तो नहीं चले जाओगे। कुछ लोग कहते हैं होल्ड इज़ गोल्ड, बहुत अच्छी बात है होल्ड इज़ गोल्ड, लेकिन मैं कहता हूँ in most of the cases hold is really bold. Hold एक बोल्ड मूव होता है, और जैसे क्लीन बोल्ड होते हैं ना क्रिकेट में, बिल्कुल आपको उसी तरीके से बोल्ड किया जाता है। आप खुद से मतलब खुद अपने आप को झांकिए, अंदर झांकिए, आप खुद सोचिए कि आपने जो 90% लॉस किया है अपना, जवाब दीजिएगा इसका, उसको होल्ड करके ही किया है ना। आपने सोचा कल, आपने सोचा कल नहीं थोड़ा सा और होल्ड करता हूँ, थोड़ा सा और होल्ड करता हूँ, और आपका लॉस बढ़ता गया है या नहीं? 90% केसेस में, केवल 10% केसेस में आपने होल्ड करके प्रॉफिट बनाया होगा। 90% केसेस में आप तभी होल्ड करते हो जब आप लॉस में रहते हो। थोड़ा सा स्टॉप लॉस के ऊपर फोकस कीजिए, कई सारी वीडियोज़ हैं और वहाँ पर आपको देखने की सख्त ज़रूरत है, उसको समझने की ज़रूरत है। नहीं तो YES BANK में आपको पॉजिटिव न्यूज़ पॉजिटिव न्यूज़ कह कह के काफ़ी चीज़ें बताई जाएंगी और सिचुएशन को कहीं और लेकर जाया जाएगा। I hope मैं आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर कर पाया हूँ। अब मैं अपना फाइनल रिमार्क दे देता हूँ, मेरी पोजीशन क्या है। देखो कोई ये नहीं बताता आपको, कोई भी नहीं बताएगा कि उसकी पोजीशन क्या चल रही है, लेकिन मैंने आपको साफ साफ बताया हुआ है, आप जाकर चेक कीजिएगा। मैं यहाँ पर ना ही आपको बाई सेल की कोई रिकमेंडेशन नहीं दे सकता, ना ही आपको होल्ड करने की रिकमेंडेशन दे सकता हूँ। मैंने बोला है कि अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हो और स्टॉप लॉस के साथ काम कर सकते हो तो अभी जब तक ये न्यूज़ नहीं आती तब तक रुक जाइएगा। आप कहेंगे अपर सर्किट लग जाएगा तो हम क्या करेंगे, तो भाई जाने दो ना, जाने दीजिए। अगर आपको इतना ही मतलब अगर आपको रिस्क से बचना है तो आपको फैसला तभी लेना होगा जब क्लैरिटी हो, नहीं तो जब मन वहाँ खरीदो जब मन वहाँ बेचो, फ़ायदा नुकसान तो हो ही रहा है आपको। अपने दिल से पूछिए, होल्ड कराने वालों ने आपका ज़्यादा नुकसान कराया है या बाई, और फिर बाई कराने वालों ने सबसे ज़्यादा आपका नुकसान कराया है। तो ध्यान इसी बात पे आपको देना है। बाई करने की अपॉर्चुनिटीज़ रेयर केसेस में आती हैं और वही उसी उन्हीं रेयर केसेस के लिए हमको हमेशा तैयारी बनाकर रखनी होती है, जैसे ही अपॉर्चुनिटी आए हम बाई करें। आप सपोर्ट पे बाई कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको टेक्निकली यहाँ पर बोला था कि यहाँ पर सपोर्ट है, वीडियो जाकर देखिएगा। टेक्निकली आपको यहाँ पर बोला था ना सपोर्ट है, टेक्निकली आपको यहाँ पर बोला था ना रेजिस्टेंस है, प्रॉफिट बुक कर लीजिए। कौन किया, कौन यहाँ पर बाई किया, कौन यहाँ पर सेल किया, कोई किया? कोई नहीं करेगा, कोई नहीं करेगा, क्योंकि कहा किसको मानना है, सबको हवा में उड़ना है, हवा में उड़ते जाइए। जो लोग कहाँ मानेंगे वो वीडियो तो देखे ही होंगे, उनको बातें समझ में आई होंगी। खैर आप चमत्कारी लोगों को देखते रहिए जो आपको बड़े-बड़े टारगेट और होल्ड करने की सलाह देते हैं। अगर आपको लगता है मैंने आपके स्टॉक के खिलाफ बात की है तो आप कुछ नहीं कर सकते। पता है क्यों? क्योंकि मैंने आपसे सच्चाई बोली है, और अगर आपको सच्चाई कड़वी लग रही है, ये बाज़ार आपके लिए नहीं है। इस बाज़ार में मीठा जहर काफ़ी दिया जाता है, उससे सतर्क रहिएगा। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।